इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। कित्सक द्वारा सलाह के अनुसार बूंदों की संख्या का प्रयोग करें। कमजोर पढ़ने से बचने के लिए उसी आँख में कोई अन्य दवा देने से पहले कम 5-10 मिनट तक प्रतीक्षा करें। अगर बोतल खोलने से पहले सील तूट गई हो तो बोतल का इस्तेमाल न करें। हमेशा अपने हाथ धोएं और ड्रॉप के सिरे को न चुएं। ये आपकी आँख को संक्रमित कर सकता है। इस दवा को लंबे समय तक उप्योग की आवश्यक्ता हो सकती है। और जब तक आपको इसकी आवश्यक्ता हो तब तक इसे सुरक्षित रूप से लिया जा सकता है। इस दवा का उप्योग करने के सबसे आम दुश्प्रभाव धुंधली या परिवर्तित द्रिश्टी और कभी-कभी आँखों में दर्ध होता है। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आप इन लक्षनों का अनुभव करते हैं लेकिन वे आमतोर पर अस्थाई होते हैं। जब तक आप सुनिश्चित न हों कि आप इसे सुरक्षित रूप से कर सकते हैं, तब तक ड्राइव न करें, मशीनरी का उप्योग न करें या कोई भी गतिविधी न करें जिसके लिए सपश्ट द्रिश्टी की आवश्शकता हो। अपने चिकित सक से परामर्ष करें यदि आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है, या यदि दुश्प्रभाव आपको परेशान करते हैं। यह दवा आपके द्वारा उप्योग की जाने वाली अन्य दवाओं से प्रभावित या प्रभावित होने की संभावना नहीं है, लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको कभी ग्लुकोमा हुआ है। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।